Hello friends, Jagran Josh dot com के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सैयद सौबान। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आज के Current Affairs से क्या कुछ सवाल बनाए जा सकते हैं, उनके सही जवाब क्या होंगे और साथ ही साथ उनसे रिलेटेड कुछ की फैक्ट्स के बारे में भी बात करेंगे। साथ ही साथ इस वीडियो के एंड में आपको एक सवाल देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
पहला सवाल है, भारत में हिंदी दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? इसका सही जवाब है वो है 14 सितंबर। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि हिंदी दिवस भारत में प्रत्येक साल 14 सितंबर को मनाया जाता है। इस दिवस पर हिंदी भाषा के उत्थान तथा विकास के लिए गोष्ठी आदि आयोजित की जाती है। हिंदी दिवस मनाने का जो मुख्य उद्देश्य है, जैसे कि आप समझ सकते हैं कि देश में लोगों को हिंदी के प्रति जागरूक करना। पहला आधिकारिक हिंदी दिवस कब मनाया गया था? तो इसका जो जवाब है वो है 14 सितंबर उन्नीस सौ तिरपन में। संविधान सभा के द्वारा 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को एक मत से निर्णय लिया गया कि हिंदी की भारत का जो है वो भारत की राजभाषा के रूप में जानी जाएगी। तो जो भारत की राजभाषा है वो हिंदी है और 14 सितंबर को जो है पूरे देश भर में हिंदी दिवस मनाया जाता है। अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। ऑस्ट्रिया के निम्न में से किस टेनिस खिलाड़ी ने यूएस ओपन जीतकर अपना पहला ग्रैंड स्लैम खिताब जीता है? तो इसका जो सही जवाब है वो है डोमिनिक थीम। जैसा कि आप जानते ही हैं कि मेन अलग होता है और विमेन अलग होता है, तो इस बार ओसाका जो हैं उन्होंने अपना दूसरा ग्रैंड स्लैम जीता है वुमेन्स में, और मेंस में जो जीत रहे हैं वो हैं डोमिनिक थीम। यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें कि डोमिनिक थीम जो है वो ऑस्ट्रिया के हैं। डोमिनिक थीम ने दो सेट गंवाने के बाद पांचवें सेट में अभूतपूर्व टाई ब्रेकर से अलेक्जेंडर ज़्वेरेव को हराकर यूएस ओपन मेंस सिंगल्स का खिताब जीत लिया है और ये उनका पहला ग्रैंड स्लैम खिताब है। डोमिनिक थीम इससे पहले तीन ग्रैंड स्लैम फाइनल में हार चुके थे, जिसमें उनका मुकाबला एक में फेडरर या फिर राफेल नडाल से हुआ था और उन्होंने फ्रेंच ओपन 2018 की बात करें 2019 फाइनल में नडाल ने और इस साल फरवरी में ऑस्ट्रेलियाई ओपन में जोकोविच ने जो है उनको हराया था। और यहाँ पर दोस्तों आपको बता देते हैं कि यूएस ओपन में जो जोकोविच हैं वो जो है बाहर हो गए थे, क्यों क्योंकि उन्होंने जो है जो रूल्स हैं उसमें ये है कि अगर आप किसी भी खिलाड़ी को खिला कोई भी खिलाड़ी अगर बॉल मार देता है इंटेंशनली अनइंटेंशनली किसी भी लाइन अंपायर को या किसी को, तो जोकोविच जो थे वो इस बार इस टूर्नामेंट से बाहर हो गए थे क्योंकि उन्होंने बॉल से हिट किया था, अनइंटेंशनली हिट किया था और एक जो लाइन अंपायर होते हैं उनके नेक में बॉल लगी थी। उसके बाद काफ़ी चर्चा होने के बाद जोकोविच को जो है इस यूएस ओपन से हटा दिया गया था, निलंबित कर दिया गया था। अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल पर, लेकिन उससे पहले एक ज़रूरी सूचना।
हमारी वेबसाइट Jagran Josh डॉट कॉम पर अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है W W W dot Jagran Josh dot com, जिसके बाद आपको हमारी वेबसाइट का होम पेज नजर आएगा। इसके बाद आपको Current Affairs के टैब पर जाना है। ड्रॉप डाउन में आपको मंथ वाइज Current Affairs मिल जाएंगे, जहां आप मंथ के हिसाब से Current Affairs पढ़ सकते हैं। जब आप Current Affairs टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से पेज नजर आएगा। अगर आप कैटेगरी वाइज Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हैं, जिसमें latest, national, international, sports, technology और इकोनॉमी जैसी कैटेगरीज मौजूद हैं।
अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संघ डीडीसीए ने निम्न में से किसे अपना नया लोकपाल नियुक्त किया है? इसका जो सही जवाब है वो है बदर दुरेज अहमद। यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें, दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संघ ने 13 सितंबर 2020 को शीर्ष पद की बैठक के दौरान न्यायमूर्ति सेवानिवृत्त दीपक वर्मा को लोकपाल पद से हटाकर न्यायमूर्ति सेवानिवृत्त बदर दुर्रेज अहमद को फिर से इस पद पर नियुक्त कर दिया है। न्यायमूर्ति दीपक वर्मा हैदराबाद क्रिकेट संघ के भी लोकपाल हैं और शीर्ष परिषद का मानना है कि एक व्यक्ति दो अलग-अलग राज्य इकाइयों में एक ही पद नहीं संभाल सकता। रिपोर्ट के अनुसार सौरभ चड्ढा को डीडीसीए का कानूनी सलाहकार नियुक्त किया गया है। अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। इमामी लिमिटेड कंपनी ने हाइजीन रेंज के उत्पादों के लिए किस अभिनेत्री को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? इसका सही जवाब है जूही चावला। यहाँ पर दोस्तों आपको बता देते हैं कि इमामी लिमिटेड कंपनी, आप लोगों ने इसका नाम सुना ही होगा, इसके प्रोडक्ट भी आप यूज़ करते होंगे। जो हाइजीन रेंज है उसके उत्पादों के लिए अभिनेत्री जूही चावला को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। तो ये बात ध्यान दीजिएगा, क्योंकि जो कोरोना वायरस है उसके बाद आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे कंपनीज या ऑर्गेनाइजेशन हैं जो, जो एफएमसीजी में है, उन्होंने अपना हाइजीन रेंज निकाला है। तो इमामी ने भी अपना हाइजीन रेंज निकाला है और उसकी जो ब्रांड एम्बेसडर बनाया है वो है जूही चावला को बनाया है। कंपनी ने बताया कि उन्होंने अपनी स्वास्थ्य देखभाल उत्पादों की नई बोरो प्लस श्रृंखला के लिए बॉलीवुड एक्ट्रेस जूही चावला को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। कंपनी ने इस साल अप्रैल में बोरो प्लस हैंड सैनिटाइजर को सफलतापूर्वक बाजार में उतारा था। जूही चावला हिंदी फिल्मों की अभिनेत्री हैं, आप सभी जानते हैं, वो मॉडल भी रही हैं, फिल्म निर्माता हैं और उन्नीस की मिस इंडिया विजेता भी रही हैं। जूही चावला ने मुख्य रूप से हिंदी सिनेमा में काम किया है। इसके अलावा उन्होंने बंगाली, पंजाबी, मलयालम, तमिल, कन्नड़, तेलुगु भाषा की फिल्मों में भी काम किया है। अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। सवाल है कि संयुक्त राष्ट्र की संस्था यूनिसेफ के ने अपने बाल अधिकार अभियान फॉर एवरी चाइल्ड के लिए किस अभिनेता को अपना सेलिब्रिटी एडवोकेट बनाया है? इसका जो सही जवाब है वो है आयुष्मान खुराना। यहाँ पर दोस्तों आपको बता देते हैं कि संयुक्त राष्ट्र की जो संस्था है जिसे आप सभी जानते हैं यूनिसेफ के नाम से, उसने बाल अधिकार अभियान जिसका नाम है क्या, फॉर एवरी चाइल्ड, उसके लिए आयुष्मान खुराना को अपना सेलिब्रिटी एडवोकेट बनाया है। बच्चों के प्रति हिंसा को समाप्त करने की दिशा में आयुष्मान खुराना यूनिसेफ की सहायता करेंगे। आयुष्मान खुराना ने साल 2004 में रियलिटी टेलीविज़न से अपने शो एमटीवी जो रोडीज था उसका दूसरा सीज़न जीता था और एंकरिंग करियर के में उसमें कदम रखी थी। उन्होंने साल 2012 में रोमांटिक कॉमेडी विक्की डोनर आप लोगों ने सुना ही होगा इस मूवी के बारे में, उसके साथ अपने फिल्म का जो करियर है वो फिल्मी करियर वो शुरुआत करी थी। दोस्तों आप वो सवाल जिसका जवाब आपसे हमने पिछले वीडियो में पूछा था। सवाल था कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के उद्देश्य से हाल ही में भारत, ऑस्ट्रेलिया और किस देश के बीच में तीन पक्षीय वार्ता का आयोजन किया गया? तो इसका जो सही जवाब है वो है फ्रांस। तो कौन-कौन से देश थे? तीन देश, भारत, ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस। यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के उद्देश्य से हाल ही में ये तीन देश जो हैं भारत, ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस, उनके बीच में तीन पक्षीय वार्ता का आयोजन किया गया। विदेश मंत्रालय द्वारा इस संबंध में जारी बयान के अनुसार बैठक के दौरान मुख्य तौर पर इंडो पैसिफिक क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने का ध्यान केंद्रित किया गया। बैठक में तीनों पक्षों ने कोरोना वायरस महामारी के संदर्भ में उभरती चुनौतियों पर भी चर्चा की, जिसमें हिंद महासागर के देशों पर महामारी का वित्तीय प्रभाव भी शामिल है। इंडो पैसिफिक क्षेत्र में फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया भारत के प्रमुख भागीदार हैं। अब दोस्तों एक सवाल आपके लिए जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। सवाल है, किस राज्य सरकार द्वारा 209 करोड़ रुपए के कुल परिव्यय वाला भारत का सबसे बड़ा पिगरी मिशन लॉन्च किया गया है? आपके ऑप्शन हैं मेघालय, कर्नाटक, तमिलनाडु या फिर पंजाब। आप अपने जवाब हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर दीजिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और देखते रहें Jagran Josh डॉट कॉम।